रज्जो दलाल ने अब सोचा कि आखिरकार अपने छोटे भाई Digvijay को जो है समझा लिया जाए, पर Digvijay आखिरकार किसकी उंगलियों पे कूद रहा है और कौन उसको नचा रहा है, ये बात तो पता ही है आप लोगों को। मैं बात कर रही हूँ करणवीर मेहरा की। Karanvir Mehra almost time god रहे हैं हर वक्त। टाइम गॉड बनते बनते हमेशा ही जो है वो पीछे हट जाते हैं और टाइम गॉड वो बन नहीं पाते हैं। वैसे जो है इस बार भी उनके साथ ऐसा ही हुआ। पर जो फ्रस्ट्रेशन जो है अब दिखाई दे रही है, देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से जो है करणवीर बैंड बजा रहा है रज्जो की। मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है उस चीज़ को देख के कि भाई एटलीस्ट इस गुंडे के सामने कोई तो खड़ा हुआ कि जिसके सामने ज-, ये जो है ना वो गंदी गालियां नहीं दे पा रहा। बार बार बोलता है करणवीर, अच्छा ये तो बता दे कब फाड़ रहा है, कब फाड़ रहा है, बता तो दे। तो बोलता है जब मेरे को फाड़ना होगा तब फाड़ूंगा। फिर धमकी क्यों देता है? धमकी फिर उसी वक्त दे जब तू फाड़ पाएगा, तब उस वक्त धमकी दे। तो अब जो है रज्जो सुबह भी अपने दोस्त Digvijay को समझा रहे थे और Digvijay जो है वो कहीं ना कहीं, आ, आ, रज्जो दलाल को जो है ना अपना भाई मानता है, ना वो उसके साथ खेलना चाहता है, क्योंकि अगर वो उसके साथ खेलेगा, अगर उसके साथ रहेगा भाई बन के, तो लोग उसको चमचा बोलेंगे। ये बात जो है वो उसने सोची है, इसीलिए उसने रज्जो दलाल से दूरियां बना ली है। रज्जो दलाल का भी मैंने एक चीज़ देखी है कि वो ना, अ, Digvijay को कुछ बोलता नहीं है, नहीं तो दूसरों के ऊपर चढ़ जाता है, क्योंकि Digvijay के पास काफ़ी सारी कमज़ोरियां हैं रज्जो दलाल की। और रज्जो दलाल, अ, अगर चढ़ेगा तो Digvijay यहाँ पर नेशनल टीवी पे ऐसी बातें ना बोल दे जिसको वो काउंटर ना कर पाए और प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए, वो भी रज्जो दलाल के लिए, इसीलिए वो चुप रहता है। सुबह भी समझाया था, अभी भी समझा रहा था कि देख जो भी कर रहा है, बोल रहा है भाई मैं अपनी मर्जी से कर रहा हूँ, ठीक है अपनी मर्जी से कर रहा, पता तुझे अपनी मर्जी से ही करना, तू कर जो भी कर रहा है, पर सोच समझ के कर। क्योंकि अभी रज्जो दलाल ने ईडन से भी ये बात सुनी थी कि भाई ये जो Digvijay है जो भी कर रहा है वो गलत कर रहा है और करणवीर के इशारों पे जो है ये चल रहा है और करणवीर की भाषा जो है ये बोल रहा है। उस चीज़ से जो है सहमत भी हुए थे वहां पर रज्जो दलाल, और रज्जो दलाल उन सब चीज़ों को सुनने के बाद जो है अब Digvijay को करणवीर की उंगलियों पे ना कूदने की हिदायत जो है वो देते हुए नजर आए। पर Digvijay का कहना यह है कि मेरे को किसी को भी कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, मुझे पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा हूँ, किसी के चढ़ावे पे आ रहा हूँ या नहीं आ रहा हूँ। तो अब आप बताइए कि भाई Digvijay को क्या पी-, पीछे से चला रहा है करणवीर, उसके कंधे पे बंदूक रख के चला रहा है क्या करणवीर? क्या करणवीर इतना ज़्यादा स्मार्ट है कि वो ऐसी चीज़ें कर सकता है, या एक्चुअली में Digvijay बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ है इसीलिए करणवीर ऐसा कर, कर पा रहा है Digvijay के साथ? बताइए ज़रूर। काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे हैं, जवाब एक ही होगा, और अगर नहीं है तो फिर दे दो जवाब कि क्या दे सकते हो। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।